Hello friends, good morning to all of you. आज है 28 JANUARY और ये मंथ अब ख़त्म होने वाला है, तो वीकली CURRENT AFFAIRS का तीसरा पार्ट जो कि आने वाला है, आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। और फिर उसके बाद चौथा भी आएगा, दोनों चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। तीसरे और चौथे सप्ताह, दूसरे सप्ताह तक मंथली CURRENT AFFAIRS का प्लेलिस्ट है, प्लेलिस्ट विजिट करेंगे तो आपको मिल जाएगा। प्लेलिस्ट विजिट करना बहुत ही ज़रूरी है अलग-अलग सब्जेक्ट के, क्योंकि बहुत ही बेहतरीन प्रैक्टिस सेट वहाँ पे दिए गए हैं। साथ ही साथ आई बटन पे भी प्रैक्टिस सेट दिया गया है। आज का वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है, इंपॉर्टेंट होने वाला है और 20 क्वेश्चन मैंने रखे हैं बहुत ही टॉप क्लास के। पहला क्वेश्चन है, किसने अंडर 20 पुरुषों में 1000 मीटर की रेस में टॉप किया है? ये ध्यान रखिएगा, ये वॉक रेस है, मतलब दौड़ने वाला नहीं, ये वॉक मतलब टहलने वाला रेस है, ठीक है। इसमें अमित खत्री जो कि हरियाणा में है, अगर आप अभी कोई भी एग्जाम देने जाओगे तो ये पूछा जाता है कि ये कहाँ से बिलोंग करते हैं, तो अमित खत्री कहाँ के हैं? ये हैं हरियाणा से, और हरियाणा खेल कूद की भूमि जानी जाती है, वहाँ से बहुत बड़े-बड़े खिलाड़ी जो हैं उनका जन्म हुआ है। जैसे हरियाणा के हैं कपिल देव, जिन्हें हरियाणा हरिकेन के नाम से जानते हैं, और भी बहुत बड़े-बड़े खिलाड़ी हैं, रेसलर हैं, उनका नाम आप जानते होंगे। तो Amit Khatri under 20 walk race में इन्होंने टॉप किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूरोप का पहला देश कौन सा है जहां पर कोरोना की वजह से 1 लाख से ज़्यादा मौतें हुई हैं? तो ये देश है ब्रिटेन। ब्रिटेन में 1 लाख से ज़्यादा मौतें हुई हैं। ब्रिटेन की राजधानी कहाँ है? ब्रिटेन की राजधानी है लंदन, और यहाँ की करेंसी है पाउंड या स्टर्लिंग। क्या करेंसी है? पाउंड या स्टर्लिंग। अब ये पाउंड या स्टर्लिंग जो है ब्रिटेन की करेंसी, ये बहुत पुराना है। पाउंड आप सब जानते होंगे, लेकिन आप नहीं जानते, ले, ये स्टर्लिंग नहीं जानते होंगे। यूरोपीय यूनियन की बात हो रही है, ईयू, ईयू का हेडक्वार्टर है बेल्जियम ब्रुसेल्स, और अभी ब्रिटेन पिछले ही साल यूरोपीय यूनियन से फॉर्मली अलग हो चुका है, ठीक है। तो ये चीज़ें याद रखनी है। इसके अलग होने के बाद यहाँ जो बचे हुए देश हैं उनकी संख्या हो गई है 27, ठीक है। यूरोपीय यूनियन जिसका हेडक्वार्टर कहाँ है? ब्रुसेल्स, और ब्रुसेल्स में एक और हेडक्वार्टर है नाटो का, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। तो ये आपको क्लियर रखना है, चीज़ों को एक दूसरे से जोड़कर पढ़ने की आदत डालें, इससे कॉन्सेप्ट क्लैरिटी जरूर होगी। और मॉर्निंग में ये वीडियो डेली सिक्स ए एम में आएगा, छः बज के सुबह मिनट में, तो आपको तैयार रहना है इस वीडियो के साथ। अगला है, किस राज्य में खोजी गई नई चींटी की प्रजातियों का नाम प्रोफेसर अमिताभ जोशी के नाम पर रखा गया है? प्रोफेसर अमिताभ जोशी के नाम पे तमिलनाडु की एक चींटी का नाम रखा गया है। तमिलनाडु की राजधानी क्या है? चेन्नई। चेन्नई में पोर्ट भी है और एयरपोर्ट भी है, ठीक है, दोनों चीज़ याद रखिएगा। तमिलनाडु के नेशनल पार्क्स को हम लोग रिवीजन करेंगे। नेशनल पार्क का मैं पूरा लिस्ट लेकर के आऊँगा, घबराने की जरूरत नहीं है।
ठीक है, आकाश एनजी नई पीढ़ी की मिसाइल, मतलब एनजी मतलब न्यू जनरेशन, का सफलतापूर्वक परीक्षण कहाँ किया गया है? तो ये परीक्षण किया गया है उड़ीसा में, उड़ीसा के व्हीलर आइलैंड, जिसे अब नाम दिया गया है अब्दुल कलाम आइलैंड, यहीं पे इसका परीक्षण किया गया है। उड़ीसा से आपको क्या याद आता है? देखिए उड़ीसा के सिर्फ आजकल हम ज्योग्राफी की बात करेंगे। उड़ीसा का CURRENT AFFAIRS मैंने बहुत दिनों तक रिवीजन कराया है। तो उड़ीसा के जो सीएम है वो है नवीन पटनायक, गवर्नर है गणेशी लाल। ठीक है, तो ये दोनों चीज़ें तो आपको याद होनी ही चाहिए। अलग से उड़ीसा में भीतरकनिका नेशनल पार्क है और सिमलीपाल नेशनल पार्क है। ठीक है, भीतरकनिका और सिमलीपाल। ठीक है, आपको याद रखना है गहिरमाथा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहा था, गहिरमाथा, जहाँ पे टर्टल के लिए ये फेमस है। फिर उड़ीसा से आपको कोणार्क का सन टेम्पल याद आना चाहिए, सन टेम्पल या सूर्य मंदिर। ध्यान से सुनिए, ये जो वीडियो मैं इतने देर का बनाता हूँ इसमें मैं 200 से 300 अलग से जीएस के फैक्ट्स आपको रिवीजन करवाता हूँ। तो ये सब उड़ीसा के फैक्ट हैं जो कि आपको काम आते हैं। ठीक है, 200 से 300 अलग से जो मैं फैक्ट बताता हूँ वो आपको हर परीक्षा में काम आएगा। तो एक डेली रूटीन सेट करिए, इतने देर देना है क्योंकि इससे आपका 2 से 3 घंटा समय बचेगा, जो टाइम बचेगा उसमें आप अलग से सब्जेक्ट पढ़ सकते हो। अगला क्वेश्चन है, 2 लाख श्रमिकों का टीकाकरण करने वाला पहला राज्य कौन बन गया है? अभी आपको पता है हेल्थ वर्कर्स जितने हैं उनको टीकाकरण प्रोवाइड कराया जा रहा है, लेकिन यहाँ श्रमिकों की बात है, श्रमिकों को टीकाकरण 2 लाख आंकड़ा पार किया है कर्नाटका ने। ठीक है, कर्नाटक के सीएम कौन है और गवर्नर कौन है? सीएम है Y S, sorry Y S नहीं, येदियुरप्पा, येदियुरप्पा यहाँ के सीएम हैं। वाई एस जो है जगनमोहन रेड्डी वो आंध्र प्रदेश के सीएम हैं और कर्नाटका के गवर्नर हैं वजुभाई वाला। साउथ इंडिया में थोड़ा कंफ्यूजन होता है सबको, इसलिए ये ध्यान रखिएगा कि वाई एस जगनमोहन रेड्डी जो हैं वो हैं कहाँ के, आंध्र प्रदेश के, लेकिन येदियुरप्पा हैं सीएम कर्नाटका के। कर्नाटक की बात हो गई, तमिलनाडु की बात हो गई, सबका हम लोग रिवीजन करेंगे नेशनल पार्क। अगला एक क्वेश्चन और देख लेते हैं, भारत सरकार ने किसके नाम पर वार्षिक आपदा प्रबंधन पुरस्कार शुरू किया है? आपदा प्रबंधन, Indian government started to give yearly disaster management award on the name of, तो ये सुभाष चंद्र बोस के नाम पे ये अवार्ड दिया गया है, दिया जाएगा। आपदा प्रबंधन, आपदा मैनेजमेंट जो करेगा उसको ये अवार्ड देंगे। सुभाष चंद्र बोस के बारे में आपको जानते ही हैं, अठारह सौ तिरानवे में इनकी जन्म हुई थी कटक उड़ीसा में, और ये जो है भारत के एक बहुत विजनरी लीडर थे और इन्होंने शहीद द्वीप और स्वराज द्वीप, जो आप जानते होंगे अंडमान एंड निकोबार में, अंडमान एंड निकोबार जीता हुआ इन्हीं का है, जो कि एक स्ट्रेटेजिक रूप से it is very fruitful for Indian strategically. ठीक है, ये ध्यान रखना है, स्ट्रेटेजिकली ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये जीता किसने था? सुभाष चंद्र बोस ने। इन्हें नेताजी के नाम से जानते हैं। आपको जानकर हैरानी नहीं होगी कि नेताजी की उपाधि इन्हें किसने दी थी, और इन्होंने बापू फादर ऑफ नेशन कहा था गांधी को। और गांधी जी ने इन्हें क्या कहा था बताइए? गांधी जी ने इन्हें क्या कहा था? अगर किसी को याद हो या पता हो तो लाइव भी कमेंट कर सकता है और नीचे भी कमेंट कर सकता है। ठीक है, एकदम इसका आंसर छुपा हुआ है मेरे इन बातों में। चलिए आगे बढ़ते हैं। किस देश को कोरोना वायरस के टीके का पाँच लाख खुराक प्रदान करेगा Bharat? India donated five lakh doses of COVID nineteen vaccine to which country? ये अफगानिस्तान को दिया जाएगा। अफगानिस्तान, अफगानिस्तान की राजधानी कहाँ है? काबुल। और यहाँ की करेंसी क्या है? अफगानी। आज मैं वेस्ट एशिया आपको पूरा रिवीजन कराने वाला हूँ, बहुत ही बेहतरीन आज का वीडियो होने वाला है। डेली एक टाइम सेट करके देखने की हैबिट डालें। ये है अफगानिस्तान। अफगानिस्तान की राजधानी कहाँ है? काबुल। और ये है कांदाहार, जहाँ पे कांदाहार एयरपोर्ट हाईजैक आपने सुना होगा। अफगानिस्तान हो गया जो कि एक लैंड लॉक कंट्री है। यहाँ का पाकिस्तान आपको पता है, ये अरब सागर में कराची पोर्ट है इसका। ठीक है, ये कराची पोर्ट हो गया और ये हमारा मुंबई पोर्ट है। ठीक है, ये दोनों चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। वेस्ट एशिया एक ऐसा प्लेस है जो कि हमेशा न्यूज़ में रहता है और इससे बहुत सारे सवाल पूछे जाते हैं। तो वेस्ट एशिया में अफगानिस्तान के पीछे का सारा इलाका आता है, जैसे ईरान, तुर्कमेनिस्तान ऊपर हो गया, ईरान हो गया, फिर आते हैं ईरान के बाद सऊदी अरेबिया, जॉर्डन, ये सब देश इसमें आते हैं। बट आपको दो चीज़ें ध्यान रखनी है। ये है ओमान, ओमान की राजधानी है मस्कट और ओमानी रियाल यहाँ की करेंसी है। अब ये पूछ रहे होंगे कि इतने राज्य राजधानी हमें याद कैसे रहेंगे। इसका PDF और इसकी वीडियो मैंने दोनों पहले ही बनाई है, ज्योग्राफी में आप जाके देख सकते हैं। मैप भी मैंने ज्योग्राफी में मैप सीरीज मैंने स्टार्ट किया था, अगर आप लोग कमेंट करोगे तो मैं मैप सीरीज फिर से स्टार्ट करूँगा। कुछ कुछ कंटिनेंट के मैप बचे हुए हैं, आपको पढ़ा दूंगा। ठीक है, ईरान की राजधानी कहाँ है? तेहरान। और करेंसी यहाँ की अभी चेंज हुई है, याद रखिए, ये करेंसी का नाम है तोमान। करेंसी पहले कुछ और था लेकिन अब है तोमान। ठीक है, छोटा सा एक देश है यहाँ अजरबैजान, जिसकी राजधानी क्या है? बाकू। एक आपने नाम सुना होगा अबू धाबी का, वो यूएई की राजधानी है अबू धाबी, और इसी का एक शहर है दुबई। तो दुबई किसी की राजधानी नहीं है, एक सिटी है, UAE, United Arab Emirates. United Arab Emirates में दुनिया का पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यूनिवर्सिटी बनना जा रहा है।
आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यूनिवर्सिटी, यहाँ पे अभी न्यूक्लियर बेस्ड पावर प्लांट की शुरुआत की गई है। देखिए चीज़ों को कनेक्ट करिए, जोड़िए। जिस भी एरिए में मैं पढ़ाऊँगा, जो भी पढ़ाऊँ, पॉलिटी पढ़ाऊँ, हिस्ट्री पढ़ाऊँ, उसमें एक्स्ट्रा फैक्ट्स ज़रूर बताता हूँ। क्यों? क्योंकि आपका ऑटोमेटिक रिवीजन हो। हाँ, वीडियो बड़ा होगा क्योंकि आपका नॉलेज बड़ा होगा, जिसका नॉलेज बड़ा होता है उसी का रिजल्ट होता है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखनी ही पड़ेंगी। यूएई की राजधानी कहाँ है और यूएई में क्या-क्या शुरू हुआ है। कतर, कतर की राजधानी कहाँ है? कतर की राजधानी है दोहा और कतरी रियाल यहाँ की करेंसी है। अगला देखते हैं, ये है भारत। और भारत की जो हमारा प्यारा भारत की राजधानी है न्यू दिल्ली, आपको पता ही है। इसको कब बनाया गया दिल्ली को राजधानी? तो 1911 में बनाया गया। जॉर्ज पंचम के स्वागत के समय ये उद्घोषणा किया गया था। इसी दिल्ली में है सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट में है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस ये मनाया जाता है 26 JANUARY को, इंटरनेशनल कस्टम्स डे। कस्टम्स जो होते हैं, जो सीमा पर शुल्क वसूले जाते हैं अलग-अलग तौर तरीके से, इसलिए इसको कहते हैं इंटरनेशनल कस्टम डे। अब ये महत्वपूर्ण दिवस है। जैसे 1 JANUARY को ग्लोबल फैमिली डे मनाते हैं न्यू ईयर के साथ। ट्रिक मैंने बताया था कि फैमिली के साथ न्यू ईयर सेलिब्रेट करते हैं, इसलिए दोनों एक दिन होगा। 4 JANUARY को है वर्ल्ड ब्रेल डे, इस पे अलग से वीडियो मैं पहले भी ला चुका हूँ। 6 JANUARY को है world war orphan day, orphan मतलब अनाथ जो हैं उनके लिए डे है चार छः JANUARY को। नेशनल टेक्नोलॉजी डे भी है, तकनीकी दिवस। फिर है 9 JANUARY को एन आर आई डे, प्रवासी भारतीय दिवस, क्योंकि इस दिन महात्मा गांधी भारत की धरती पे कदम रखे थे। 10 JANUARY को वर्ल्ड हिंदी दिवस है, विश्व हिंदी दिवस। 11 JANUARY को है national human trafficking awareness day, और इस दिन ही 11 JANUARY को नेशनल रोड सेफ्टी वीक का भी स्टार्ट हुआ है। 12 JANUARY को है नेशनल यूथ डे, 13 JANUARY को है लोहड़ी, और 14-15 JANUARY को आपको पता है मकर संक्रांति, पोंगल, ये सब त्यौहार पाए जाते हैं। त्यौहार पे हमने एक अलग वीडियो बनाया है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और मंथली CURRENT AFFAIRS की वीडियो में भी मिल जाएगा। और टेलीग्राम ज्वाइन कर लेते हैं तो वहाँ भी हम शेयर करते रहेंगे। 15 JANUARY को इंडियन आर्मी डे है। कौन सा डे है? Indian army day. 18 JANUARY को है national immunisation day, polio day. तेरह तेईस JANUARY को कौन है? नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती है, जिस पे अब पराक्रम दिवस मनाया जाएगा। अगला है 25 JANUARY को नेशनल वोटर्स डे है। कौन सा डे है? National voter day. 26 JANUARY को इंडियन रिपब्लिक डे और इंटरनेशनल कस्टम डे जो अभी आपने देखा। 27 JANUARY को है कमेमोरेशन ऑफ होलोकॉस्ट, इसका एक दिवस है 27 JANUARY। अगला है 30 JANUARY मार्टर्स डे, शहीद दिवस, और 31 JANUARY को है वर्ल्ड लेप्रोसी एरेडिकेशन डे। ठीक है, तो अब आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है एनआरआई डे कब सेलिब्रेट करते हैं। एनआरआई डे मैंने ऊपर ही बताया है। तो चलिए ढेर सारा रिवीजन करते हुए आगे बढ़ते हैं। बाजार पूंजीकरण के आधार पर देश की सबसे मूल्यवान company, on the basis of market capitalisation which, uh, company is on the top.
Which company होगा? TCS, Tata consultancy service. ये जो है मार्केट कैपिटलाइजेशन में इनका सबसे बड़ा शेयर है, इसलिए ये टॉप पे है, ठीक है। और ये तो पता है भारत की सबसे बड़ी कंपनी कौन है? रिलायंस इंडस्ट्रीज। और सबसे अमीर व्यक्ति कौन है? मुकेश अंबानी। दो दिवसीय मेगा कविता कार्यक्रम का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो दो दिवसीय मेगा कविता कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा जम्मू एंड कश्मीर में, ठीक है। मेगा कविता जो हिंदी का कविता सम्मेलन होता है उस तरीके का ये आयोजन किया जाएगा जम्मू कश्मीर में। जम्मू कश्मीर में कौन कौन से नेशनल पार्क है बताइए? दाचीगम नेशनल पार्क, दाचीगम, ठीक है। Salim Ali national park, Salim Ali national park, note करते चलिए प्लीज़। और अगला है सलीम अली बर्ड सेंचुरी भी है, क्योंकि ये बहुत बड़े ऑर्निथोलॉजिस्ट थे। नेक्स्ट है Kishtwar national park, Kishtwar national park ये कहाँ है? जम्मू एंड कश्मीर में। जम्मू कश्मीर में है वुलर लेक, डल लेक, डल झील है, वुलर झील है, ठीक है, पागोंग झील है, ये लेह लेह लद्दाख में चला गया। अब ये सब चीज़ें आपको याद रखना है। नेक्स्ट है ग्लोबल गैलेंट्री अवार्ड्स पोर्टल का नया संस्करण किस लॉन्च किया? गैलेंट्री अवार्ड्स जो वीरता पुरस्कार होता है, इसका नया संस्करण लॉन्च किया गया है राजनाथ सिंह के द्वारा। क्योंकि ये हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं इसलिए इन्होंने इसका उद्घाटन किया। देखिए अधिकतर ये उद्घाटन का सीन जो जिस डिपार्टमेंट का रहता है वही करता है। जैसे ये डिफेंस की चीज़ है डिफेंस मिनिस्टर ने किया, कोई कल्चरल चीज़ रहता है कल्चरल मिनिस्टर करेंगे। राष्ट्रीय सर्वश्रेष्ठ चुनावी आचरण पुरस्कार 2020 के लिए किसे चुना गया है? चुनावी आचार मतलब चुनावी आचरण मतलब code of conduct for electoral matter. ये जो है मेघालय को 2020 के लिए चुनावी आचरण पुरस्कार के लिए चुना गया है, क्योंकि यहाँ का जो वोटिंग के टाइम कोड ऑफ कंडक्ट होगा वो बहुत ही बेहतरीन होगा। कहाँ है मेघालय, जरा देखिए ध्यान से, ये है मेघालय। मेघालय की राजधानी कहाँ है? शिलोंग, ठीक है, कहाँ है? शिलोंग। और मेघालय के सीएम और गवर्नर, आपने वीडियो देखी है जरूर कमेंट करिए अभी। मेघालय का बाउंड्री किससे किससे लगता है? बांग्लादेश से लगता है और असम से लगता है। असम की राजधानी है दिसपुर, सर्बानंद सोनोवाल यहाँ के सीएम हैं और जगदीश मुखी यहाँ के गवर्नर। तो अब रिवाइज करेंगे हम लोग नेशनल पार्क। असम में है Dibru Saikhowa national park, Kaziranga national park, Manas national park, Nameri national park और राजीव गांधी जिसे अब ओरांग नेशनल पार्क भी कहते हैं।
उसके नीचे आपको छत्तीसगढ़ दिख रहा होगा, इंद्रावती नेशनल पार्क, कांगेर वैली और गुरु घासीदास, ये तीन नेशनल पार्क है छत्तीसगढ़ में। नेक्स्ट है, हमने और भी जो देखे थे जैसे कि दाचीगम, हेमिस हाई, किश्तवाड़ और सलीम अली। ये हेमिस हाई उस समय छूटा था, हेमिस हाई। मैं इसको हिंदी में भी कर दूंगा, घबराने की ज़रूरत नहीं है जो हिंदी वाले बच्चे हैं, ठीक है। कर्नाटका की बात करें, कर्नाटक स्टेट आया हुआ था बनरघट्टा नेशनल पार्क, तो ये है कुद्रेमुख, फिर बनरघट्टा, नागरहोल और अंसी, ये चार नेशनल पार्क हैं कर्नाटका में। ध्यान रखिएगा, इस नागरहोल और बनरघट्टा नेशनल पार्क में ही आपने देखा होगा प्रधानमंत्री मोदी और बियर ग्रिल्स को एक साथ, ये आपको ध्यान रहे, इसलिए बहुत फेमस है और बहुत एग्जाम में आ सकता है। केरला में कौन कौन सा है? पेरियार है, साइलेंट वैली है, इराविकुलम है, मथी केतन सोला, सोलह नेशनल पार्क पूछे जाते हैं, ठीक है। अन्नाईमुड़ी है, पंबादम नेशनल पार्क है। देखिए CURRENT AFFAIRS का मतलब है कि करंट के साथ साथ और भी जो उससे रिलेटेड चीज़ें जो पीछे भी घटित हुई हैं दस दिन पहले, बीस दिन पहले, उसको रिवीजन करते चलें। तो वीडियो को लाइक करते चलें क्योंकि मैं ढेर सारे फैक्ट आपको रिवीजन कराता हूँ, बात कराता हूँ। फिर महाराष्ट्र में देख लेते हैं Chamoli national park, Gugamal national park, Navegaon national park, Sanjay Borivali national park, Pench national park और तडोबा नेशनल पार्क। ये तडोना नहीं है, तडोबा, ठीक है, इंग्लिश में है, हिंदी में आप लिख लीजिए, ठीक है। Gugamal national park, Chandoli national park, Chandoli, Navegaon national park, Sanjay Borivali और तडोबा। उड़ीसा मैंने ऊपर ही बताया था। मेघालय राज्य की बात हुई थी, नोकरेक और बालफकरम, ये दो नेशनल पार्क कहाँ है? मेघालय में है। फिर बात करेंगे हम त्रिपुरा की। त्रिपुरा में है बाइसन और क्लाउडेड लेपर्ड, दोनों इंग्लिश में लिखा हुआ है, क्लाउडेड लेपर्ड और बाइसन। बाइसन का अलग नाम है राजाबरी नेशनल पार्क, ठीक है। राजस्थान की बात करें तो Sariska national park, Ranthambore, Mukundra hills, desert और केवलादेव, ये नेशनल पार्क कहाँ पे है? राजस्थान में। फिर उत्तराखंड की बात करेंगे, उत्तराखंड में गंगोत्री, गोविंद पासू, नंदा देवी, राजाजी और वैली ऑफ फ्लावर्स, इतने नेशनल पार्क कहाँ हैं? तो उत्तराखंड में है। आइए क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं और देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त उभयचर अभ्यास एक का आयोजन किया गया, combined amphibian defence exercise. Amphibian defence exercise का मतलब है कि वह डिफेंस एक्सरसाइज जिसमें जल और धरती दोनों पे एक साथ हो, उसको कहते हैं एम्फीबियंस। तो ये हुआ है अंडमान एंड निकोबार आइलैंड पे, ठीक है, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड पे इसका आयोजन किया गया है। वन सेकेंड, मैं आपको मैप दिखाता हूँ, मैप में ये क्लियरिटी आ जाएगी आपके अंदर।
और सॉरी टू से बट यहाँ पे इस नीचे के इलाके में आपको अभी नहीं दिख रहा होगा, बट अंडमान निकोबार है, मैं मैप में उसको कई बार आपको दिखाया भी हूँ। तो यहाँ पे जो है अंडमान एंड निकोबार में एम्फीबियन डिफेंस एक्सरसाइज को ऑर्गेनाइज किया गया है, ठीक है। लक्षद्वीप कहाँ है? अरब सागर में। अंडमान एंड निकोबार कहाँ है? तो ये है बे ऑफ बंगाल में, बंगाल की खाड़ी है। और लक्षद्वीप की राजधानी है कवारती। और अंडमान निकोबार की राजधानी का नाम आपको बताना है। कुछ होमवर्क आपके लिए रहता है ताकि आप बेहतरीन तरीके से पढ़ पाएँ। फोटो पहचान पत्र ई इपिक इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रल को किसने लॉन्च किया है? देखिए फोटो पहचान पत्र, फोटो आइडेंटिटी कार्ड और इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रल की जहां बात हुई है उसे भारतीय निर्वाचन आयोग ने लॉन्च किया है। निर्वाचन इलेक्शन के लिए हमारे देश में आर्टिकल 324 में प्रोविज़न है, आर्टिकल 324 में। करंट चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो हैं ये हैं सुनील अरोड़ा, और इलेक्शन कमिश्नर की भी अपॉइंटमेंट हुई थी। तो अब आपको ये बताना है कि ये जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है सीईसी, इनको अपॉइंटमेंट करता कौन है, इनको कौन नियुक्त करता है? तो इनको नियुक्त करने का काम है राष्ट्रपति का, और इनको हटाने का प्रोविज़न जो है वो इम्पीचमेंट प्रोसेस है, वही प्रोसेस है जिस प्रोसेस के तहत सुप्रीम कोर्ट के जज को हटाया जाता है। आर्टिकल मैंने बताया था आपको, आर्टिकल 324, आर्टिकल 324, अनुच्छेद 324, ये जो है इलेक्शन कमीशन के लिए यूज होता है। और पूरी आर्टिकल की बात करूं तो 324 से 329 के बीच में जितने भी आर्टिकल हैं इस सब को इलेक्शन कमीशन को ही डेडिकेटेड किया गया है। नेक्स्ट है, गणतंत्र दिवस में भारतीय सेना की तरफ से शामिल होने वाली पहली एकमात्र महिला कौन थी? तो ये महिला है प्रीति चौधरी, ठीक है, प्रीति चौधरी पहली महिला है गणतंत्र दिवस परेड में भाग लेने वाली। नेक्स्ट है सत्रह क्वेश्चन, 2021 के पद्म पुरस्कारों में कितने लोगों को सम्मानित किया गया? How many people honoured by Padma award in 2021? तो इसमें 119 लोगों को सम्मानित किया गया है। 7 को पद्म विभूषण, 10 को पद्म भूषण और 102 को पद्मश्री। पद्म विभूषण जिसे दिया गया है तो सबसे पहले आपको ये याद रखना है कि 119 टोटल, जिसमें से 10 जो है वो पद्म भूषण, 7 पद्म विभूषण और 102 पद्म भूषण। इस पे एक डिटेल वीडियो तैयार कर दी गई है, आप जरूर देखिएगा। फिलहाल के लिए पद्म विभूषण से जो लोग हैं उनका नाम याद रखिए। Shinzo Abe public affairs, S P Balasubrahmanyam Tamil Nadu से, ये कला क्षेत्र से हैं। डॉक्टर बेले मोनप्पा हेगड़े, नरेंद्र सिंह कपानी और बीवी लाल सुदर्शन साहू।
ये उड़ीसा के हैं। पद्म भूषण के भी 10 लोगों का लिस्ट है, ये मैं PDF शेयर करूंगा, आप वहां से देख सकते हैं। किस स्पेस एजेंसी ने एक ही रॉकेट पर 143 उपग्रह लॉन्च करके विश्व रिकॉर्ड बनाया है? तो ये रिकॉर्ड बनाया है स्पेस एक्स ने। ये किसका है? एलन मस्क का। इसकी स्थापना कब हुई थी? 2002 में, एलन मस्क, ठीक है। ये अभी विश्व के सबसे अमीर व्यक्तियों में से इनका नाम जो था 1 टू 5 में था, ठीक है। एक रिपोर्ट के हिसाब से इन्होंने सबसे अमीरियत में सबसे टॉप स्थान भी हासिल किया था, मतलब most rich person in the world. विश्व के सबसे बड़े चालू खाता अधिशेष मतलब करंट अकाउंट डिफिसिट में कौन सा देश शीर्ष पे है? तो ये शीर्ष पे है चीन। करंट अकाउंट डिफिसिट में टॉप पे है चीन। ओके, नेक्स्ट है ऑपरेशन सर्द हवा किसके द्वारा शुरू किया गया? तो जो लोग भी प्रीवियस डे के वीडियो देखे होंगे उसमें भी इसका आंसर बताया, B S F, I T B P, S S B, C R P F, जो भी राइट आंसर है विथ फुल डिटेल कमेंट करें। Thank you so much.